मेरे वीडियो में आपका स्वागत है तो मैंने आपको कुछ गिंदा फूल के बारे में दिखाने जा रही हूं कि आप गिंदा फूल का कटिंग किस तरह से लगाओगे पर मैंने बहुत तरह के फूल कटिंग के द्वारा लगाई है यह देखे मेरे यह है रेड ओड़ुल और आपको मैं ले चल रही हूं दिखाने के लिए यह देखे मेरे पिंग ओड़ुल है यह ओड़ुल का फूल कितना ही सुन्दर है और बड़े फूल है इनका पत्ते तो पाच है देखे इस तरह से लेकिन यह फूल बहुत ही खुब सूरत देखने से लग रहा है गाईज देख आपको दिखाने जा रही हूं और भी फूल तो गाइस मैंने तो आपको गेंदा फूल के बारे में दिखाने जा रही थी कि गेंदा फूल का कटिंग आपकी इस तरह से लगाओगे और वो कटिंग कितने दिन में आपको तयार हो जाएगी तो मैं अपने गार्डन की और ले देखिए ये सदा बहर का पोधा है बहुत ही खुरत है देखिए गाज ये और जब गाज आपको गेंदा फुल का हुसा है जब आपको गंदा फूल फूल देना बंद करें तो आप क्या कीजिएगा तो मैं तो फूल के बारे में आपको दिखाने जारी हूँ उसका हाँ किस तरह से लगारे साहति हूँ अगया यह तो हम आपको कटिंग लगाकरदिखस्थ और कटिंग से एक सत्ता में आपको जड़ नजर आएगी तो मैं जड़ भी आपको दिखाऊंगी किस तरह से ये गिंदा फूल का कटिंग आप लगाओगे घर पे असान तरीका से तो मैंने आपको गिंदा फूल की ओर ले चल रहे होंगा देखिए ये मेरे गमले में उगाई ये देखिessä इस तरह से पूधा है गिंदा का ये तो फूल नहीं दे पा रहे हूं अर ये देखिए मैंने इसका कटिंग इस तरह से लगाई हूं देखिए ये कितने बढ़ियास गिंदे के फूल लगाई है तो मैंने आपको इसको कवाल कर दिखाऊंगे कि इसमें जड़ आए हैं कि ना और यह देखिए यह तो थोड़ा बड़े-बड़े हो चुके हैं यह देखिए मेरे गिंदे के पिर बहुत ही बढ़यां तरीके से यह ग्रोथ कर रही है तो आप भी इस पौधे को कट इनका जड़ आपकी इस तरह से निकालोगे तो गाइस देखिए मैंने तो आपको पहले से लगा कर रखी हूं तो मैं आपको इस तरह से पौधे निकाल कर दिखा रही हूं इनका जड़ तो देखिए गाइस यह देखिए मैंने यहां से इसको कवाड कर दिखाती हूं तो यह तो गमलीक मीटी सुखी हो तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दी हूं क्योंकि यह मीटी अधी इनका गिला हो जाएंगे तो इसका जड़ निकलने में आसान हो जाएगी गाई और यह मैं देखिए इसमें पानी ली हूं और यह देखिए मैंने इसका जड़ तो कवाड नहीं रहा देखिए गाज इस तरह से इनका जड़ आए हैं देखिए फिर ये एक मेने दिखाई और भी इसी तरह से मैने देखिए गाज इसमें भी जड़ा आए हैं, देखिए ये तो बिल्कुल कटिंग के दोारा आप लगा सकते हो देखिए मैने इसमें भी जड़ आपको दिखा रही हूं है, यह भी ज़ड़ लग गई है गाय यह देखे मैं इस तरह से चल्ड़ लगाई है और भी मैं दिखा रही हूँ हूँ इसको फिर यहां वापस मगड़ दे रही हूँ क्योंकि यह फिर से अपने ग्रोथ कर सके, तो इसमें पानी देना बहुत जरूरी है, और भी मैं देखी इस तरह से इसमें बड़े-बड़े गाश भी लगाए हैं, तो इनको भी आपको मैं दिखा रही हूं कवाड कर, क्योंकि ये भी थोड़ा पानी डाल रही हूं, पानी से मिट्टी थोड़ा सा गिल्ला हो जाएगी तो इनका जड़ कवरने में आसान हो जाएगी तो ये देखिए मैंने इस गमले में आपको दिखाई है फिर इस गमले में आपको दिखा रही हूँ कि बहुत सारे मैंने गास त्यार करके रखी है तुक आज देखिए इनका जड़ तो बहुत ही बड़े आए हैं ये पोध्य का जड़ बहुत ही बड़े आए हैं गाज देखिए आपको इस तरह से जड़ आए हैं आप देख कर बता सकते हो गए ये जड़ कितना ही बढ़े तरीके से आए हैं देखिए ये तो बहुत ही ग्रोथ किया है इनका जड़ बहुत ही बनिया और सुन्दर आएंगा इनके जड़ देखकर आप बता सकते हो कि ये कितने ही अधिक मात्रा में इनका सूर आई है और ये देखिए मैंने ये दिखाई है इसको मैंने ये जमीन में रख दे रही हूँ और फिर मै मैंने आपको दिखा रही हूं तो देखिए गाज मैंने ये फिर यहां से कवाड कर दिखा रही हूं इनका कटिंग भी मैंने आपको लगा कर दिखा रही है तो मैंने आपको धो धो कर दिखा रही हूं क्योंकि आप देखकर भी इसको कटिंग लगा सकते हो गिंदा के फूल का कटिंग किस तरह से लगता है तो मैंने फिर से इनको इसी अस्थान पर गड़ दे रही हूं क्योंकि यह तो बहुत ही अधिक मात्रा में जड़ा आए हुए हैं देखिए और भी मैंने देखिए इसमें भी छोटे छोटे पोधे लगाई है देखिए आपको मैं दिखा रही हूं यह बहुत ही बेस्ट क्वालिटी में लग जाएगी आपको अच्छी क्वालिटी में लग जाएगी गाई मैंने देखिए आपको पोधे लगाई है और भी मैंने छोटे छोटे देखिए इस तरह से मैंने आपको बता रही हूं लगा कर देखिए यह हर गिंदा का फूल का जड़ आ गई है और गाज मैं आपको दिखा रही हूं कि आपको कटिंग कीस तरह से लगाना है तो यह थे पा रहे हैं, तो इसका cutting आपको और रहे हैं, तो इसका cutting कैट को देखिए, इस तरह से यहां से इनका potassium काट ली, इस तरह से देखिए , मैंने ये कैचि के द्वारह, इसको काट ली है और ये guys, देखिए मैं आपको दिखा रही हैं, कि ये इस तरह से आप इनका दो पत्ते निकाल लो तो मैंने देखिए इस तरह से इनको निकाल कर फरेश कर दी है और ये देखिए इसको मैं आपको और भी इनका कटिंग काट लेती हूँ एक बार मैंने अभी एक काटी है और भी देखिए मैंने इस तरह से यहां से कटिंग काट ले रही हूँ और इनको भी दो पत्ते तो गज देखिए मैंने ये खाली गमले ली है ये मेरे खाली गमले है पिल्कुल इसमें मित्ती है देखिए इस तरह से मैंने आपको दिखा रही है और इसमें मैं गोबर मिला कर रखी हूँ और इसमें मैं थोड़ा पानी डाल दे रही हूँ और ये देखे मैंने आपको गेंडा का कटिंग लगाना के लिए बता रही हूँ ये देखे इस तरह से मैंने इसमें एक भी जड़ नहीं है काई मैंने अभी कटिंग काटी है और ये देखे इस तरह से आपको एकदम काट कर और ये देखे इस तरह से मैंने आपको लगा कर बता रहे हूं, देखे इसमें भी जण नहीं है, आपको बिल्कुल भी जण नहीं मिलेगी, देखे ये मैंने इस तरह से कटिंग लगा रही हूं, देखे और भी मैंने काटा है, तो मैंने भी आपको दिखा रहे हूं कटिंग ल तो मैंने इसको ढोकर लगाने से बहुत ही अधीक मात्रे में ये ग्रोथ करती है देखिए मैंने इस गमले में आपको लगा कर दिखाई हूँ और ये मेरा जड़ तयार हो चुका है गाई देखिए इस तरह से मैंने फिर से आपको इतु मेरा टूट गया गाईज ये भी मेरा वीडियो अधी पसंद आए तो आप गिंदे के फूल का कटिंग इस तरह से आप घर में जरूर लगा सकते हो और देखिए मैंने इसमें फिर से लगाई थी जो आपको जड़ कवाल कवाल कर आपको मैंने दिखाई है देखिए मैंने इस तरह से हर गमले में लगा कर इनका ग करें बाइ बाइ बाइ